नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Guruji ka School में। तो कैसे हैं आप सब? सो आप सभी के लिए कुछ अपडेट्स है regarding SSC MTS 2019। Ministry of steel में दिल्ली में जिसका भी सिलेक्शन हुआ उनके अपॉइंटमेंट लेटर ऑलमोस्ट आने शुरू हो गए हैं। एंड ये उनके मेडिकल के रिगार्डिंग एक लेटर है जो सभी कैंडिडेट्स को भेजा गया है, ऑलमोस्ट सेम, कि उनका मेडिकल जो होगा उनके डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में होगा सिविल सर्जन के द्वारा, जो उनका चीफ मेडिकल ऑफिसर है एंड वही सीएमओ बोलते हैं जिसको, वही उनका मेडिकल फॉर्म को कंप्लीट करेगा, उस पर साइन वगैरह करेगा एंड उसको कम्प्लीटली अटेस्ट करेगा, मतलब सारी मेडिकल उसकी चेकअप होने के बाद। एंड सेम कॉपीज़ आपकी सिविल सर्जन को भी भेजी गई इस लेटर की, और अटेस्टेशन फॉर्म वगैरह भी इनको भेजे गए हैं। एंड ये ऑलमोस्ट सभी के लिए सेम आएगा जो स्टील मिनिस्ट्री ऑफ स्टील में है। एंड नेक्स्ट हम देखते हैं जो एनआर का डिपार्टमेंट एलोकेशन लिस्ट है वो किसी ने आरटीआई लगाई है उसके रिगार्डिंग, और जो आपका नॉमिनेशन है डिफरेंट डिपार्ट के डिपार्टमेंट के रिगार्डिंग वो भी उन्होंने आरटीआई लगाई थी। तो ये मे भी आपने ये आरटीआई देखी हो तो इसके रिप्लाई में यही आया कि, और मोस्टली सभी आरटीआई रिप्लाई के में सेम बात आई है कि जून के एंड तक टेंटेटिवली आपका सभी डिपार्टमेंट का नॉमिनेशन हो जाएगा। जो भी डिपार्टमेंट आपके एसएससी एनआर के अंडर आते हैं एंड एनआर में आपकी उत्तराखंड, दिल्ली और राजस्थान में जो भी डिपार्टमेंट्स हैं और जो भी कैंडिडेट्स एनआर में सेलेक्टेड हुए हैं इन तीनों स्टेट में जिस भी डिपार्टमेंट में, उनका nomination by the end of June हो जाएगा। एंड कुछ डिपार्टमेंट में तो आपके अटेस्टेशन फॉर्म वगैरह, अपॉइंटमेंट लेटर वगैरह आने लगे हैं। सेम एक और रिप्लाई है आपका डोजियर भेजने के रिगार्डिंग। ये सिर्फ वही बात है कि भाई dossier of the selected candidates who have been selected from northern region for the age group 18 to 25 have been sent to the user department. Dossier of remaining candidates will be sent tentatively by the end of June 2021। मतलब कुछ के भेज दिए गए हैं एंड बाकी कैंडिडेट्स के जून 2021 तक भेज दिए जाएंगे टेंटेटिवली, मतलब मोस्टली भेज ही दिए जाएंगे। अभी जून पूरा पड़ा आपके बाकी। एंड आगे आपका एक और रिप्लाई है, इन्होंने आपकी आरटीआई लगाई थी वेस्टर्न रीजन में और पूछा था डोजियर वगैरह कि भाई Science and Technology department का गुजरात में कब तक इनका डोजियर भेज दिया जाएगा, या अगर भेज दिया गया है तो मेंशन करें उस डेट को जिस डेट को भेजा गया है। तो उन्होंने 4 जून को लगाई थी आरटीआई, ठीक है, हमारे वेस्टर्न रीजन में, और मैं भी वेस्टर्न रीजन में सिलेक्टेड हूँ, but I am in income tax, not in science and technology, and हमारा तो अभी तक नॉमिनेशन नहीं हुआ है। तो ये रिक्वेस्ट जो डिस्पोज हुई है 8 जून को हुई है एंड इसमें रिप्लाई है कि आपका 8 जून 2021 को ही आपके डोजियर भेज दिए गए हैं science and technology survey of India Gujarat में। तो मतलब ये है कि आपका जो नेक्स्ट नॉमिनेशन लिस्ट आएगी अपडेटेड, मे बी फ्राइडे तक आए, आज वेडनेसडे हो चुका है, आज आ जाए या फ्राइडे तक तो आई जाएगी इस वीक के एंड तक, क्योंकि पिछले दोनों नॉमिनेशन लिस्ट आपकी एंड ऑफ the week आई है, फ्राइडे को आई है, ठीक है।
तो 8 जून 2021 को आपके ये जो बाकी डोजियर हैं Science and Technology के भेज दिए गए हैं गुजरात के लिए वेस्टर्न रीजन से। एंड ये एक और आरटीआई है, किसी ने लगाई थी, यूपीएससी के रिगार्डिंग है। Dossier of the selected candidates of UPSC department has not been sent till date and same will be sent tentatively by the end of June 2021। Same बात है कि भाई यूपीएससी के डोजियर अभी नहीं भेजे गए हैं। Dossier of selected candidates of Delhi, Rajasthan and Uttarakhand state who have been selected from northern region for age group 18 to 25 have been sent to the user departments. Dossier of remaining candidate will be sent tentatively by the end of June 2021. Same वही बात है कि 2021 जून तक आपके भेज दिए जाएंगे। तो मोस्टली सभी आरटीआई में एक ही रिप्लाई आ रहा है कि आपके जो भी डोजियर्स हैं वो by the end of June 2021 NR के लिए, नॉर्दर्न रीजन के लिए भेज दिए जाएंगे। सो don't worry, अभी देखिए टाइम लग रहा है, we all know कि टाइम लग रहा है एंड ऑलरेडी टाइम काफ़ी लग गया है। मार्च में हमारा रिजल्ट आया था एंड वैकेंसी आई थी हमारी 2019 में एंड 2019 के अगस्त में हमारा अराउंड एग्ज़ाम हुआ था एंड उसके बाद टाइम काफ़ी लगा, जिसका रिजल्ट हमारा पेपर वन का हमारा आया था नवंबर में, 5 नवंबर को और 11 नवंबर को रिवाइज आया था। Then हमारा टायर टू होता है 24 नवंबर, I think 24 नवंबर 2020 में एंड उसके बाद हमारा सॉरी 24 नवंबर 2019 में ही हमारा टायर टू हो जाता है एंड उसके बाद रिजल्ट आता है उसका कहीं अक्टूबर 31 को जाके 2020 में, ऑलमोस्ट एक साल बाद। एंड उसके बाद डीवी होते हैं, दिसंबर में स्टार्ट हो गए थे हमारे, by the end of December हमारे ईस्टर्न रीजन में and I think north north western region में हो गए थे start and by the end of January सारे रीजन्स में आपके कंप्लीट हो गए थे। फिर रिजल्ट में कुछ खास टाइम नहीं लगा था, फरवरी के बाद मार्च छः को आ गया था आपका रिजल्ट फाइनल एंड अभी डिपार्टमेंट एलोकेशन में टाइम लगा है। मार्च में आपका रिजल्ट आके डिपार्टमेंट एलोकेशन स्टार्ट हुआ है एंड ऑफ अप्रैल में एंड वो मई के एंड तक चला है एंड अभी भी एनईआर का डिपार्टमेंट एलोकेशन नहीं आया है एंड केकेआर में भी आपका कर्नाटका eighteen to twenty seven age group नहीं आया है, तो डिपार्टमेंट एलोकेशन बाकी है। बट हाँ, कुछ रीजन्स में आपकी ज्वाइनिंग तक स्टार्ट हो गई है, जैसे अपॉइंटमेंट लेटर में कुछ मेंशन था कि आपको गिवन डेट से पहले ज्वाइन करना है, स्पेशली बीसीजी वैक्सीन गुइंडी चेन्नई, एक प्लेस है Guindy, I don't know I am pronouncing it clearly और not, maybe it's wrong और maybe it's correct, but it's spell like something G U I N D I and Chennai for BCG vaccine laboratory and whatever it is. आपके आ रहे हैं अपॉइंटमेंट लेटर, कुछ में आपके साथ साथ ज्वाइनिंग हो रही है, कुछ में अभी थोड़ा टाइम लेके ईस्टर्न रीजन में सबसे पहले आने लगे थे क्योंकि वहीं का एलोकेशन सबसे पहले हुआ था और नॉमिनेशन भी वहीं का कंप्लीट हो गया है। हालांकि वहाँ की नॉमिनेशन लिस्ट अभी तक अपलोड नहीं की गई है भी किस रीजन में, सॉरी किस स्टेट के लिए, किस डिपार्टमेंट के लिए कौन से आपके डोजियर भेज दिए गए हैं, कहाँ के अभी बाकी हैं।
Many of you are worrying about joining कि थर्ड वेव ऑफ कोरोना आ रही है and we don't know anything about our joining, it will be process soon or later. Yes, it's true that we should be worried because we don't know about the corona, how much time it can take. ठीक है, सो डोंट वरी, अभी हो जाएगा। I think by the end of this year, और it, I am saying it's too much time, almost Diwali तक हमारा सबका हो जाएगा ज्वाइनिंग। एंड दिवाली में अभी काफ़ी टाइम है और तब तक तो हो जाएगा। Uh, जून है ये, हमें, uh, जुलाई या अगस्त में ज्वाइनिंग देखने को मिल सकती है, क्योंकि जून 30 की डेट है किसी की, किसी की जुलाई 4 की है, किसी की जुलाई 1 की है। एंड उसके हिसाब से हम देखी जाए तो सभी डिपार्टमेंट की धीरे धीरे हो ही जाएगी, जुलाई अगस्त सितंबर तक तो हो ही जाएगी ऑलमोस्ट, एंड अक्टूबर तक तो सैलरी वैलरी आने लग जाएगी मे बी, एंड मे बी कुछ भी हो सकता है, पर चांसेस ज़्यादा यही है कि आपके अक्टूबर तक तो हो जाएगा सब कंप्लीट एंड सबके ही हो जाएंगे, चाहे वो इनकम टैक्स हो, चाहे वो मुंबई हो, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे वो चेन्नई हो, ठीक है, चाहे वो मध्य प्रदेश रीजन का कोई भी डिपार्टमेंट हो, चाहे वो ईस्टर्न आसाम वगैरह का, आसाम के वगैरह में तो अभी खैर अलोकेशन नहीं हुआ, लेकिन हो जाएगा वो भी एक या दो वीक में। So don't worry about it. Uh, that's all for today's video. Make sure to like to the video and share the video so other may know about it. And please visit our second channel. You may find the useful videos regarding health tips and, uh, for betterment of your life and some home remedies, uh, some Ayurvedic remedies. Please do visit our second channel. You may find the link below in the description. And please, uh, do follow our social media platforms account, uh, like Facebook, Twitter, Instagram and Twitter. You may find the links below in the description for them too. And if you have any doubt regarding any job, any government job, any exam, please leave a comment below and do share your views about the video and about our channel. Uh, thank you. Bye bye. Dhanyavad. Take care of yourself and your well-beings and your family members. Bye bye. Jai Hind.